ओम स्री गने साय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 अक्टूबर सौंबार के रासी फल के बारे में कीह दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपकी आर्थिक इस्ति काफी अनुकोल रहने वाली है आर्थिक लाव के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राप्त हो सकते हैं वेवसाय से संबंदित या फिर बहर के कमपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामकाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राई हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाईक साबित होंगी दोस्तो साथ य साथ शिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल प्रेणाम प्राप्त होंगे और उच्छ शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्त होगा आपके ग्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गड़मानने लोगों द्वारा आपको अवश्य ही आज प्रसंसा प्राप्त होगी कामकाज के छित्र में भी आज कुछ व्रद्धी करण किया जा सकता है जो आपके लिए अवश्य ही अच्छा साबित होगा दोस्तो पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार में आज हर सो उल्लास का माहुल रहेगा इस दौरान आप किसी प्रॉपर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई प्रॉपर्टी भी खरीज सकते हैं दोस्तो धन्यधान अचल संपत्ति प्राप्टी के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है जादोस्तो आज के दिन का समय आपके लिए मौज मस्ती और आनंद से भरा हुआ रहेगा तो कि आप जिन्दगी पूरी तरह से जिए गे जादोस्तो आपका मनोबल और पूरी तरह से आपका अपने काम के परती बूर्ण रूप से समनपन भाव आपके लिए आज नई जा दोस्तो आपकी थोड़ी सी भी मेनत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा जा दोस्तो इसलिए आज आप समय का सद्यों प्योग करें को कि आज आपको अच्छा लाब प्राप्त हो सकता है जिससे आपको काफी खुस का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो परिवार का माहूल आज खराब होने की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परस्पर संबंद होना बहु दूसरे को जोडने का प्रियास करें जा दोस्तो साती साथ आपको अपने कर इस्थल को लेकर भी आज कुछ ऐस संतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी महनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्व अन्यता किसी तरे की आर्थिक समस्याओं का आज आपको सामना करना पर सकता है मानसिक असांती के साथ साथ कारण व्यवसाय में भी आज व्यवधान उत्पन हो सकता है मन में घवराहट तथा परिस्थानियों से कारण योजनाओं में बाधाएं उत्पन हो सकती है अथे आपका शक्की स्ववभाब आपके लिए आज कुछ परिसानिया उत्पन कर सकता है बच्चों पर जादा अनुशाशन रखना उनके लिए परिसानिया खड़ी कर सकता है इसलिए अपने स्वभाब में आज आप थोड़ा लचीला पन लें पिता का सम्मान करें कुछ मतबेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साती सात आज आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें अगर आप सभी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है दोस्तों आज अचानक यत्राओं के करण आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें मत बेहदो की एक लंबी श्रंखला के पनपने के करण आपको समंझस बैठाने में मुश्किल आज आसकती है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जबकि लव लाइफ के शिर आज का समय बहुती अति उत्तम रहेगा जा दोस्तों विवादों से आप दूर रहें किसी के कहने पर कोई कारें आप ना करें आपको अपने आप पर भरोसा रखते हुए अपने प्रेमी प्रेमी का पर आप भरोसा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें क्यो दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने ज़्यादा जाहिर ना करें आपके गुपत योजनाओं आपके काम में ज़्यादा फाइदे देंगी जा दोस्तो इस समय कहीं से आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फाइदा होगा जह दोस्तो वेवसाइक छित्र में धनलाव की आज इस्तिती रहेगी कार्रे आज आपके लिए सबी आसानी से सफल होंगे कारोबार विश्टार की आज आप योजनाए बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आपको पेशे के लेने दिन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश्चे ही लाबदाइक सिद्ध होगा साथी साथ नोकरी पेशा वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है नोकरी से सम्मनित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्चे ही प्रात हो सकती है जिस से इनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त समरद बना हुआ रहेगा लेकिन सुबासुब ग्रहों की इस्तिती के कारण आज आपको शकारात्मक वे नकारात्मक दोनों ही तरह के पेड़नाम देखने को मिलने वाले रहेंगे जया दोस्तों शारारिक से ज़्यादा मांसिक स्वास्त पर आज आपको अधिक जोर देने की जरुत हैं आपको अपने क्रोध पर आज नियंतरन रखना होगा साथ साथ दोस्तों अपने खानपान पर भी आज आप अधिक ध्यान दें क्योंकि आज आपको पेड़ से सम्बंदित कुछ समस्य उत्पन हो सकती हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत रहोने के बाद लाल रंग का रेसमी धागा ले जा दोस्तो उसके बाद आप इस धागे को अपनी लंबाई के बराबर काट ले इसके बाद आप इस धागे को धोकर आम के एक पत्ते पर लपेट ले इसके बाद आप इसको बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों का अंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त करने बहुत आसानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भोलेनात का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भोलेनात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद